रूस यूक्रेन युद्ध के बाद विश्व बाजार में भारत के गेहूं की मांग बढ़ गई है, जिसके चलते देश की कई मंडियों में गेहूं एमएसपी से 200 से 500 रुपये ऊपर बिक रहा है। पूरी खबर देखने के लिए वीडियो को पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सोमवार को मध्य प्रदेश की रतलाम मंडी में ए ग्रेड गेहूं तीन हजार रुपये कुंटल बिका, जबकि पिछले एक हफ्ते से मंदसौर मंडी में भी 2200 से 2400 रुपये कुंटल का रेट चल रहा है। रूस यूक्रेन के बीच युद्ध के बाद गेहूं की कीमतों में खासी तेजी देखी गई। भारत के गेहूं की विश्व के कई देशों में मांग बढ़ी है। भारत में खरीद वर्ष 2022-23 के लिए गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य 2015 रुपए प्रति कुंटल है, लेकिन पिछले करीब एक पखवाड़े से गेहूं की कीमतें लगातार ऊपर बनी हुई हैं। यूक्रेन की राजधानी कीव से करीब से करीब 4800 किलोमीटर दूर मध्य प्रदेश की मंदसौर मंडी में पिछले 10 दिनों से गेहूं 2200 रुपए के ऊपर बिक रहा है। यूक्रेन संकट के पहले ग्लोबल मार्केट में भारतीय गेहूं की का रेट 300-310 डॉलर प्रति टन था, जो 15 दिन में बढ़कर 360 डॉलर प्रति टन तक पहुंच गया है। अगर यही हालात रहे तो अगले दिनों में ये 400 डॉलर प्रति टन पहुंच जाएगा, यानी भारतीय रुपए में 2800 रुपए प्रति कुंटल। ये किसान और भारत दोनों के लिए अच्छा है। दिल्ली में रहने वाले एक कमोडिटी एक्सपर्ट ने नाम न छापने की शर्त पर बताया। उन्होंने आगे कहा, भारत का गेहूं यूक्रेन से मिलता जुलता है, इसलिए पूरी दुनिया की डिमांड भारत आ गई है। भारत का निर्यात इस वित्तीय वर्ष के आखिर तक रिकॉर्ड सात मिलियन टन तक पहुंच सकता है और अगले साल इससे भी आगे। डिमांड इसलिए भी बढ़ी है क्योंकि यूक्रेन और रूस का गेहूं पश्चिमी एशियाई देशों तुर्की, सीरिया, ओमान, लेबनान, सऊदी अरब जाता था और वहां अप्रैल में रमजान है, इसलिए गेहूं की खरीद तेज है। अब रूस और यूक्रेन में माल नहीं आ पा रहा तो भारत से उसकी भरपाई हो रही है। तो किसान भाइयों, इस बार गेहूं की अच्छी कीमतें किसानों को मिलने वाली है। इस तरह की खबरें देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेवे और वीडियो को शेयर करें।